नमस्कार दोस्तों, मैं Ramu Kumar Yadav education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का हमारा प्रैक्टिस सेट पाँच और ये संस्कृत के रिलेटेड मैं प्रैक्टिस सेट करा रहा हूं। तीस तीस प्रश्नों की क्वेश्चन की सीरीज है, कम समय में ज़्यादा प्रश्न आपको करा रहा हूं, एकदम आपके लेवल के अकॉर्डिंग प्रश्न बनाए गए हैं। तो अगर आप यूपी TET की तैयारी करते हैं या super TET की तैयारी करते हैं तो उसमें भी इंपॉर्टेंट है। हालांकि पास में यूपी TET का एग्जाम है तो उसके लिए तो प्रीफर ही किया जाता है इस प्रैक्टिस सेट को। तो आप इस प्रैक्टिस सेट को जरूर लगाएं, पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा जरूर करिएगा। तो चलिए आज का हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच और इससे पहले मैंने चार प्रैक्टिस सेट करा चुका हूँ। प्लेइंग लिस्ट बनी हुई है, जाकर वहां से देख सकते हैं। तो चलिए आज का हमारा पहला प्रश्न, प्रश्न नंबर पहला कह रहा है कि सहसा न विदधि विदधित क्रियाम उल्लिखित है। ये जो पंक्ति कहाँ से उल्लिखित किया गया है? तो ये जो पंक्ति है सी वाले विकल्प कृतार्जुनियम से लिया गया है। कृतार्जुनियम के रचयिता कौन है? तो भारवी, ध्यान में रखिएगा। रघुवंशम अभिज्ञान शकुंतलम के रचयिता कौन है? तो कालिदास। ठीक, अब चलते हैं प्रश्न नंबर दूसरा। प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है कि भाववाच्य होता है, भाववाच्य किसके साथ होता है? तो देखिए भाववाच्य हमेशा अकर्मक क्रियाओं के साथ भाववाच्य का प्रयोग किया जाता है। देखिए तो ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प दूसरा का सही हो जाएगा, ध्यान में रखिएगा। अकर्मक धातुओं के प्रयोग। वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कृत, कर्म और भाव। कर्ता के साथ कर्ता जो कृतवाच्य होता है उसमें भाव अकर्मक और सकर्मक दोनों क्रियाओं का बनाया जाता है कृतवाच्य। कर्मवाच्य सिर्फ कर्म जो सकर्मक क्रियाएं होती है उसका बनाया जाता है, लेकिन भाववाच्य जो है अकर्मक क्रियाओं का बनाया जाता है जिसमें कर्म नहीं होता है। प्रश्न नंबर तीसरा पर चलते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा कह रहा है कि समय निक्षा के योग में, समय निक्षा के योग में कौन सी विभक्ति होती है ये आपको बताना है। तो समय निक्षा हा प्रतियोगे द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। प्रश्न नंबर चार पर चलते हैं। प्रश्न नंबर चार कह रहा है कि संप्रसारण नहीं होता, संप्रसारण नहीं होता, संप्रसारण नहीं होता, ये विकल्प आपके सामने है। तो जो संप्रसारण नहीं होता है, री को ल का संप्रसारण नहीं होता है, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, ए, चौथा का डी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर पांच पर चलते हैं और प्रश्न नंबर पांच का रहा कि एकोनविंशति को हिंदी में कहते हैं। एकोनविंशति यानी बीस में एगो कम, तो बीस में एगो कम करबा तो का होई उन्नीस, बी वाला विकल्प जो है पांचवा का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छठवां, प्रश्न नंबर छठवां करा कि कोपी पद में संधि है। तो कोपी पद में जब संधि है तो इसको डायरेक्टली आप एक चीज रखिए कि किसी भी संधि के बीच में अगर ये चिन्ह दे दिया तो समझिए कि डबल को दीर्घ को प्रदर्शित कर रहा है। और जब दीर्घ को प्रदर्शित करेगा तो सीधे पूर्व रूप संधि पर मार दीजिएगा टिक, ए वाला विकल्प जो है पूर्व रूप संधि हो जाता है। अगर वो विकल्प नहीं दे, उस जब ये ऐसा निशान दिया रहेगा तभी आप मारिएगा इस तरह का निशान, दीर्घ का निशान बीच में। तो ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प छठवां का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सात पर चलते हैं। प्रश्न नंबर सात करा कि ऋतु संहारा कृति, ऋतु संहार किसकी कृति है? तो ऋतु संहारा कालिदास कृति, ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प सातवां का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठ, अनु के साथ विभक्ति होती है, अनु के साथ किस विभक्ति का प्रयोग किया जाता है? तो अनु के साथ जो है द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। सोलह द्विकर्मक धातु के अंतर्गत अनु आता है जब आप विभक्ति में पढ़ेंगे तो। अगला प्रश्न, अर्जुन का नाम नहीं है, इसमें से कौन सा अर्जुन का नाम नहीं है वो आपको बताना है। तो इसमें से कौन सा अर्जुन का नाम नहीं है? वो नाम नहीं है माद्रे, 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 धनंजय, कौतेंक, पार्थ, ये तीनों नाम अर्जुन का नाम है। माद्रे जो है अर्जुन का नाम नहीं है, तो बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर दस, मोक्षे इच्छा अस्ति में सप्तमी का आधार है। मोक्षे इच्छा अस्ति में सप्तमी का आधार है, किस का आधार है? अपलेशिक है कि अनपश्लेषित है, ये आपको बताना है कि अभिव्यापक है, ये चीज आपको बताना है। विकल्प आपके सामने है, चलते हैं अगले विकल्प पर ही। अगला विकल्प यहाँ पर है दो, तो जो अपलेशित उसका आधार की अगर हम बात करें तो वो किसके अंतर्गत आता है? तो वो आता है विश्लेष, विषयलिक, विषय, विषय, वैषयिक, वैषयिक के अंतर्गत आता है। सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर ग्यारह और काफी इंपोर्टेंट प्रश्न, ये धातु जो दा धातु है इससे तो कतई की प्रश्न बनता ही है। तो दा धातु लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप क्या होगा? लट लकार यानी वर्तमान काल में प्रथम पुरुष बहुवचन पर का पूछ रहा है। ददाति ददत ददति, ददाति ददत ददति, तो ऑप्शन नंबर सी वाला विकल्प जो है आ रहा है, तो ग्यारह का सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, ददति। प्रश्न नंबर बारह, श डैश डैश उपवसति, शह डैश डैश उपवसति आपको यहाँ पर भरना है। तो देखिए उपवसति, जब वसति धातु के पहले उप उपसर्ग लग जाता है तो उस समय हमें द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, ध्यान में रखिएगा। तो हमारा विकल्प कौन सा होगा? गुरुकुलम। गुरुकुलम, जब रूप चलेगा गुरुकुलम का तो म ही आता है द्वितीय विभक्ति में। आप देखिएगा ध्यान से, वहां पर आपको समझ में आ जाता है। तो यानी कि ये तृतीया ने लेन लगा है तो तृतीया ला ला चतुर्थिया, तो ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प सही हो जाएगा। बारह का ऐसे पकड़ना, संस्कृत अगर जिसको नहीं आती है तो ऐसे ही पकड़िएगा प्रश्नों को। प्रश्न नंबर तेरह, संबोधन और प्रथमा विभक्ति में किस वचन में अंतर है? संबोधन और प्रथमा विभक्ति के किस वचन में अंतर है ये आपको बताना है। तो किस वचन में अंतर है? तो वो एक वचन में अंतर होता है। ऑप्शन नंबर तेरह का ए वाला विकल्प सही हो जाएगा।
प्रश्न नंबर चौदह, प्रश्न नंबर चौदह का रहा कि चतुर्थी विभक्ति नहीं होती, चतुर्थी विभक्ति नहीं होती है, इसमें से किसमें नहीं होती है? तो देखिए नमः के योग में तो चतुर्थी विभक्ति होती है, रक्षा के योग में होती है, जिस पर क्रोध किया जाए उसमें भी चतुर्थी विभक्ति होती है। तो नहीं पूछ रहा है अलम समर्थम थे में, तो चौदह का जो विकल्प सही होगा वो डी वाला, अलम के योग में चतुर्थी विभक्ति न होकर तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तृतीया विभक्ति का ध्यान में रखिएगा, डी वाला विकल्प जो है चौदह का सही हो जाएगा। अब चलते हैं प्रश्न नंबर, ओ यार, प्रश्न नंबर बहुत ऊपर हो गया, पांचवा प्रैक्टिस सेट था ना, पांचवा का कहाँ दब गया यार, पांचवा का प्रश्न नंबर यहाँ थे ना, पंद्रह हो गया था ना, प्रश्न नंबर ये हो गया था मुझे यहाँ से यहाँ पंद्रह हो गया था, पंद्रह हो गया था, सोलह पर से हमको पढ़ना था। पंचवटी में समास है, तो पंचवटी में कौन सा समास है वो आपको बताना है। तो पंचवटी में सबसे ही मिल रहा है कि संख्यावाची, तो सी वाला विकल्प द्विगु समास हो जाएगा। अगला प्रश्न सोलह, ये कोई अड़ची का उदाहरण नहीं है, इसमें से कौन सा इको अणची, इको अणची जो है ए, ए, इसका सूत्र है इको यणची, और यह यण संधि के अंतर्गत आता है, और इको यणची का कौन सा उदाहरण नहीं है ये आपको बताना है। तो प्रत्येक डी वाला विकल्प जो है ये अव्यय के अंतर्गत जाता है, आ जाता है, तो अव्यय डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। सोलह का नो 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 डी वाला नहीं, गलत मैं बता दिया, सी वाला विकल्प सदैव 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 जो है वृद्धि के अंतर्गत आ जाता है, तो इसीलिए सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, सोलह का सी वाला विकल्प। अब चलते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह कह रहा है कि ऋषय मुनय गुरुवः पदों में विभक्ति तथा वचन है। तो ऋषय मुनय गुरुवः पदों में विभक्ति की अगर हम बात करें तो इन तीनों में अगर हम विभक्ति की बात करेंगे तो वह विभक्ति होगी प्रथमा और बहुवचन। डी वाला विकल्प सत्रह का, बी वाला विकल्प सत्रह का सही हो जाएगा। अब चलते हैं प्रश्न नंबर अठारह, और प्रश्न नंबर अठारह का कि अस्तो सचुना सचु सूत्र का उदाहरण नहीं है, इसमें से कौन सा अस्तो सचुना सचु सूत्र का उदाहरण नहीं है? तो वह कृष्ण नहीं है। ऑप्शन नंबर सी वाला विकल्प अठारह का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर चलते हैं उन्नीस, और प्रश्न नंबर उन्नीस कह रहा है कि यह शुद्ध है, इसमें से शुद्ध है वही आपको बताना है कि कौन सा इसमें से शुद्ध है। तो अगर शुद्ध की बात करें तो विकल्प पहले चलते हैं, एक ही विकल्प दिख रहा है दूसरी, तो शुद्ध की अगर हम बात करें तो शुद्ध कौन सा है? तो शुद्ध तरफ तमप प्रत्ययों की निष्ठक होती है, तो डी वाला विकल्प जो है उन्नीस का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बीस पर चलते हैं और प्रश्न नंबर बीस करा कि वृक्ष तत्व पर्यावरण शुद्धमासित वाक्य में अव्यय पद आपको बताना है कि इसमें से अव्यय पद कौन सा है।
तो अव्यय पद की अगर हम बात करें तो वो तत्र जो है अव्यय के अंतर्गत आता है, तो बी वाला विकल्प बीसवां का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 21 चलते हैं और प्रश्न नंबर 21 करा कि बुद्ध चरितम के रचनाकार कौन है? तो बुद्ध चरितम के अगर रचनाकार की बात करें तो वह है महात्मा बुद्ध। तो ऑप्शन नंबर बी वाला विकल्प इक्कीस, किस बाईस का बी वाला विकल्प इक्कीस, इक्कीस का जो ये बुद्ध चरित, अरे यार गलत बता रहा हूं मैं, ये क्या हो गया, अश्वघोष हो जाएंगे। इक्कीस का सी वाला विकल्प जो है अश्वघोष। बुद्ध चरितम किसकी रचना है? अश्वघोष की है। प्रश्न नंबर बाईस, युष्मद चतुर्थी बहुवचन में रूप होगा। युष्मद का चतुर्थी बहुवचन में रूप आपको बताना है। तो चतुर्थी बहुवचन की जब आप बात कर रहा है तो युष युष्मभ्यम, युष्मभ्यम हो जाता है। बी वाला विकल्प बाईस का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेईस, बुद्ध प्लस धी बुद्धि ये संधि सूत्र है, ये किससे इस संधि का जोड़ हुआ है, यही आपको बताना है। तो इस संधि का जोड़ जो है झलाम जस जस्सी, झलाम जस जस्सी से हुआ है। ऑप्शन नंबर बी वाला विकल्प जो है तेईस का बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौबीस का चलते हैं और प्रश्न नंबर चौबीस का रहा कि वेद में प्रयुक्त होता है, वेद में कौन सा ए, प्रयुक्त होता है, ये चीज आपको बताना है। तो वेद में कौन सा प्रयोग होता है? लेट का प्रयोग किया जाता है। डी वाला विकल्प जो सही हो जाएगा, चौबीस का डी वाला विकल्प। और छह प्रश्न बचे हैं, देख लेते हैं। घी संज्ञा नहीं होगी, घी संज्ञा नहीं होगी किसमें, आपको यही चीज बताना है। तो घी संज्ञा किसमें नहीं होगी, तो वो नहीं होगी पति में जो है घी संज्ञा नहीं होगी। सी वाला विकल्प पच्चीस का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 26 पर चलते हैं और 26 नायक में प्रकृति प्रत्यय है। तो नायक में जो प्रकृति प्रत्यय की अगर हम बात करें तो वह प्रत्यय कौन सा है? नी प्लस रउल प्रत्यय। ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। कारक में भी रड़ाउल प्रत्यय होता है, ध्यान में रखिएगा। तो ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा 26 का। प्रश्न नंबर 27, यह रचना भर्तृहरि की नहीं है। इसमें से कौन सी रचना भर्तृहरि की, भर्तृहरि की नहीं है, ये चीज आपको बतानी है। तो चंडी शतकम जो है भर्तृहरि की नहीं है, नीति शतकम, श्रृंगार शतकम और वैस, वैराग्य शतकम जो है भर्तृहरि की है, लेकिन चंडी शतकम जो है ना इनकी रचना नहीं है। तो 27 का बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। 28 का बाह्य प्रयत्न होते हैं, तो बाह्य प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं ये चीजें आपको बतानी है। तो एक अंतः प्रयत्न होता है, एक बाह्य प्रयत्न। तो अंतः प्रयत्न पांच प्रकार के होते हैं और बाह्य प्रयत्न की अगर हम बात करें तो वह ग्यारह प्रकार के होते हैं। ए वाला विकल्प जो है अट्ठाईस का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनतीस, और प्रश्न नंबर उनतीस कह रहा है कि अस्थि कस अस्ति कस्तिचद वाग विशेषक किसके विषय में ये बात कही गई है? ये जितने भी वाक्य कहा गया है ना, ये किसके विषय में कही गई है, यही चीज आपको बतानी है। तो ये कालिदास के विषय में कही गई है, ये वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीस, और प्रश्न नंबर तीस कह रहा है कि स्वर संधि नहीं है, इसमें से कौन सी स्वर संधि नहीं है, वही चीज आपको बताना है। तो जो बी वाला विकल्प दिख रहा है वो स्वर संधि के प्रकार के अंतर्गत नहीं आएगा, ये सही हो जाएगा तीसवां, तीस का बी। तो ये थे तीस क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप जरूर करें। Thank you, thank you for watching this video.